Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB। बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे Class-12th Biology के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि पहले एग्जामों में पूछे गए और आने वाले Board exams के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आप लोग अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करिएगा, घर में बैठ करके, आप चाहे रजाई के अंदर बैठें, है ना, तो, अ, बैठ करके कहीं भी आप बैठिए, आराम से अपनी, अ, बुक्स को पढ़ते रहिएगा, आराम से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करिए, मोबाइल रख दीजिए, पुराने लेक्चर देखते रहिएगा। तो जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उनको आप बहुत ही ज़्यादा सॉल्व करिएगा, क्योंकि आपके एग्ज़ाम को ज़्यादा टाइम नहीं बचा। जैसा कि आप सबको पता है कि आपकी, अ, डेट काफ़ी पहले अनाउंसमेंट हो गया था, तो फरवरी में आपके एग्ज़ाम है, तो बहुत ही, अ, मेहनत के साथ पढ़िएगा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर पढ़िएगा। जो क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चन को अगर आप रट लेंगे तो आपका Board exam में बहुत ही अच्छा मार्क्स आएगा, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आपके Class-12th Bio में पूछे जाएंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। हम लोग बात करेंगे बायोलॉजी के कुछ और प्रीवियस ईयर Board exam के पूछे गए क्वेश्चन, जिसमें से हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, write the short note on viviparous germination. ठीक है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा भी गया है। ठीक है, बहुत बार ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो हम बात करेंगे, अ, विविपैरस जर्मिनेशन बच्चों होता क्या बेसिकली, तो हम यहाँ पर समझने, समझेंगे। आंसर है इसका, अ, it is a characteristic feature of halophyte mangrove region. ठीक है, तो जो मैंग्रोव रीजन है वहाँ का जो हेलोफाइट करेक्टर फीचर्स है ये क्या, विविपैरस जर्मिनेशन है ना। तो विविपैरस जर्मिनेशन है क्या, कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर ऑफ हेलोफाइट है ना, मैंग्रोव रीजन। ठीक है, आगे बात करेंगे, in these plant the seed short germination, मतलब इन प्लांट्स में क्या होगा, जो सीड, सीड का, अ, जर्मिनेशन स्टार्ट होगा इनसाइड the intact, यानी इंटैक्ट के अंदर जर्मिनेशन होगा, इंटैक्ट फ्रूट। ठीक है, इंटैक्ट फ्रूट के अंदर इनका जर्मिनेशन होगा। हम बात करेंगे when the fruit is still attached to mother plant. ठीक है, जब तक क्या होता है कि इसका जो फ्रू-, अ, फ्रूट होता है वो जब तक मदर प्लांट से अटैच रहता है, the radicle of seed crack, यानी जो सीड की रेडिकल होगी वो क्रैक होगी, open the pericarp and Comes out after some time, ठीक है, यानी पेरिकार्प को क्रैक करेगा और क्रैक करने के बाद में कुछ टाइम के बाद में ये बाहर आ जाएगा। The germination seed get attached from mother plant and fall on the marshy ground, ठीक है, ये मदर प्लांट से अटैच रहता है और बाद में मर्सी ग्राउंड पर ये क्या होता है, फॉल होता है, यानी गिर जाता है in the dirt like manner, ठीक है। It get embedded in loosened soil, और ये लूजेंड सॉइल में एम्बेडेड होती है। नहीं कोई चीज़ ऊपर से अगर आप छोड़ते हो और मिट्टी गीली है थोड़ी सी, तो उसमें क्या होता है, अगर कोई चीज़ गिरती है तो वो अंदर की ओर धंस जाती है। तो वैसे ही ये जैसे ही मर्सी सॉइल में गिरेंगे तो ये नीचे की ओर क्या होंगे, उस, अ, सॉइल के अंदर थोड़ा सा एम्बेडेड हो जाएंगे, मतलब धंस जाएंगे। सॉइल एंड इस्टेब्लिश्ड, और अपने आप को इस्टेब्लिश कर लेते हैं ये itself as a new plant. और फिर वहीं पर क्या होता है कि एक नया प्लांट, भाई ऊपर से सीड गिरा और गिरने के बाद में जो मर्सी, अ, होगी ना, गीली मिट्टी जो होगी है ना, थोड़ी सी जैसे नहीं ऐसी मिट्टी जिसमें पैर रखो और पैर नीचे की ओर धंस जाता है, तो उसमें जब ऊपर से, अ, ये सीड्स गिरेंगे तो ये उसमें एम्बेडेड हो जाएंगे, उसमें धंस जाएंगे और अपने आप को ये इटसेल्फ यानी अपने आप को अपने आप ही ये वहाँ पर अपना स्टैब्लिश करते हैं और स्टैब्लिश करने के बाद में कुछ टाइम के बाद में इनसे नया प्लांट निकल आता है। ओके, इसमें आ जाएगा राइजोफोरा, है ना, राइजोफोरा ये इसका एग्जाम्पल होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। मैं एक बार फिर से पढ़ दे रहा हूँ। It is the characteristics feature of the halophyte mangrove region, है ना, जितना भी मैंग्रोव रीजन का एरिया होगा वहीं के ये हेलोफाइट्स होते हैं। And these plants the seed start germination inside the intact fruit, ठीक है, यानी फ्रूट के अंदर क्या होगा, इनका जो सीड का फॉर्मेशन होगा वो स्टार्ट हो जाता है। When the fruit is still attach to the mother plant, जब तक, अ, जो सीड्स होता है वो मदर प्लांट से अटैच्ड रहता है, fruit attach to the mother plant, the radicle of seed crack, फिर ये जो फ्रूट होगा वो मदर प्लांट से, अ, अटैच रहेगा, फिर इसकी जो रेडिकल होगी वो क्रैक हो जाएगी और फिर क्रैक्स ओपन द पेरिकार्प, और ये पेरिकार्प को ओपन करेंगे एंड कम्स आउट, और ये बाहर की ओर आएंगे। After some time germination seed get attached from mother plant get detached, ये डिटैच्ड है, detached from mother plant and fall on the marshy ground. तो कुछ समय के बाद में ये क्या होता है, जो मदर, अ, जो ये फ्रूट होगा है ना, जर्मिनेशन सीड गेट डिटैच्ड, मतलब ये मदर, अ, प्लांट से डिटैच्ड हो जाएगा, अलग होगा, और अलग होने के बाद में ये मर्सी सॉइल में गिरेगा, और मर्सी सॉइल में गिरने के बाद में ये उस सॉइल में एम्बेडेड हो जाएगा, और एम्बेडेड होने के बाद में फिर आराम से ये क्या होगा कि वहां से एक नया प्लांट बनेगा, ठीक है, ये मतलब था। उसके बाद में बच्चों आया है क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये भी हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, राइट द डिफरेंस बिटवीन, हमें डिफरेंस बताना है। सबसे पहला है हाइपोकोटिल एंड इपीकोटिल। हाइपोकोटिल और इपीकोटिल में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है? तो सबसे पहले हम बात करेंगे हाइपोकोटिल। हाइपोकोटिल होता क्या है? The part of embryonal axis, यानी the part of embryonal axis present between radicle and point of attachment. तो अगर देखो हम बात करेंगे एम्ब्रियोनल एक्सिस जो होता है वो प्रेजेंट होता है बिटवीन किसके बीच में, radicle and point of attachment. Radicle और पॉइंट ऑफ अटैचमेंट के बीच में प्रेजेंट होता है of embryonal axis with cotyledon, of embryonal axis with cotyledon and this is known as hypocotyl. इसी को हम लोग बोलते हैं बच्चों हाइपोकोटिल बोलते हैं। उसके बाद में हम बात करेंगे इपीकोटिल होता क्या है, तो इपीकोटिल की बात करेंगे बच्चों, the part of embryonal axis, the part of embryonal axis present between plumule, ठीक है, present between plumule and point of attachment of embryonal axis. Plumule और point of, uh, attachment of embryonal axis with cotyledon is refer to epicotyl. इसी को हम लोग बोलते हैं इपीकोटिल बोलते हैं। ओके, उसके बाद में बच्चों नेक्स्ट आता है जो कि हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में आ जाता है, ये भी एक डिफ-, अ, डिफरेंस है, अ, पेरिस्पर्म एंड पेरिकार्प में डिफरेंस बताना है। तो हमने एक साइड में पेरिकार्प पेरिस्पर्म लिख दिया और एक साइड में पेरिकार्प लिख दिया। तो सबसे पहले हम पेरिस्पर्म के बारे में जानेंगे। अगर हम पेरिस्पर्म की बात करते हैं तो in some seed some part of nucleus remains as thin layer even after maturation of seed called perisperm. Example black pepper और बीट। इसमें है क्या, इन सम सीड मतलब कुछ सीड्स में some part of nucleus, nucleus का कुछ part remain as thin, remain मतलब फिर से इतना थिन हो जाता है, thin layer even after maturation of seed. After maturation यानी सीड के मैचुरेशन होने के बाद भी ये बहुत ही ज़्यादा थिन हो जाता है, है ना। एग्जाम्पल में ब्लैक पेपर और बीट की हम बात कर रहे हैं। उधर हम बात करेंगे बच्चों पेरिकार्प की। अगर हम बात करते हैं तो पेरिकार्प होता क्या है, तो देखिएगा समझिएगा, आफ्टर फर्टिलाइजेशन यानी फर्टिलाइजेशन के बाद After fertilization some ovary, some ovary turns into fruit, है ना, टर्न्स इनटू फ्रूट वॉल, है ना। After fertilization the ovary turns into the fruit wall, या फ्रूट वॉल में, या फिर pericarp of the seeds and pericarp together form fruit, ठीक है। पेरिकार्प फिर से क्या होगा, फ्रूट बना देगी, ठीक है। तो बच्चों, अ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोनों, आपके जो डिफरेंस आपको दिए जा रहे हैं, है ना, डिफरेंसेस वगैरह बहुत पूछे जाते हैं, ये जो भी डिफरेंसेस दिए गए हैं, है ना, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि बोर्ड एग्जाम में यहाँ से ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसेंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए जिससे हर एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। मिलते हैं एक, अ, नेक्स्ट लेक्चर में एक नए वीडियो के साथ में। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for this class. This question is very important for your board exam, so note down.